द्धतूरे का बहुत अच्छा क्रमे महारा था वो केवल शिवरात्री की दिन करने का होता है करते हैं जिसका वेपार ना चले वेवसाई ना चल रहा हो बहुत ज्यादा कश्ट में जीवन निकल रहा हो और बहुत ही ज्यादा तकलिफ हो रही हो तो धतूरे को हल्दी में डु के बार श्री शिवाय नमस्तु भ्यम बोलकर लाल कपड़े में उसको बांद कर वेपार वाली जगह में कहीं पर भी उसको बांद दिया जाए वेपार पीछे नहीं अटता वेपार अगरने भाव में बढ़ता चले जाता है महाराज उस धातूरे को केवल पंदु शिवराक्त अगरी के दिन रात को बारा वजे ही किया लिए हल्दी में डुबोना पड़ता है यही प्रमान एक्रम में ओर है माराजी लिंग पुरान कती है मान लो किसी व्यक्ति को कोई भारी बिमारी हो गई बड़ा रोग हो गया और वो रोग डाक्टर कह रहा है कि यह ठीक नहीं होना है बहुत तकलीफ उसमें है और कश्ट ही कश्ट है वो ठीक नहीं हो रहा है दबाईयां दबाईयां लग रहे है यह गोलियां गोलियां खा रहे है त पर तेख महीने आते हैं किसी भी शिवराटरी के दिन साथ धतूरे लेकर एक धतूरे में मोली लच्छा नाड़ा लपेटकर कर चंद्रमोली भगवान का इस्समर्ण करकर उस मोली को लपेटकर छे धतूरे में हलदी लगा शंकर भगवान की जलाधारी में आपको पहले भी वर्णन किया है शंकर भगवान का यह शिवलिंग है यह जलाधारी है यह भगवान का जल निकलने का इस्त्रोथ चरणारविंद का भाव शिवलिंग जहां रखा हुआ है यह पारवती जी का हस्त कमल जो यह गोल भाग है यह पारवती का हस्त कमल जहां शिवलिंग रखा लगा जहां से जल नीचे गिरता है उसके सीधे भाग में श्री गणेजी महराच का इस्थान है उसके उल्टे भाग में श्रीकार्तिके जी का इस्थान है जलाधारी के सामने एक मोटी सी लाइन होती है कहीं साब बना होता है कहीं इस्थान बना होता है जो मोटी सी लाइन है ये संकर भगवान की सबसे छोटी लड़की असुक सुंदरी का इस्थान जलाधारी के उपर जो तीन टेकी लगी है ये भ्रगुरिशी का भ्रंगी गण का इस्थान इसके उपर जो कलस है कलस में जो पानी भरा जाता है वो पानी जो बून्द बून्द नीचे गिरता है, ये संकर भगवान की पाँच लड़कियों का इस्थान है, जया, भिशहरा, शामरीबारी, धो तली और देवा, ये पाँच लड़कियों का इस्थान है, शंकर भगवान का संपूर्ण परिवार, शिवलिंग के सामने से जहां से जल चालू होता है गिरने के लिए नीचे की और जब जल जाता है उस इस्थान पर भगवान संकर के सारे गणों का इस्थान है फिर जब जल बहकर सामने की और जाता है जितनी दूर तक जल जाता है उतनी दूर तक भगवान संकर के उस जल भाग को गरण करने के लिए 33 कोटी विराजमान रहते हैं महाराज तो जो बिमारी डाक्टर ने बता दी और बहुत बड़ा रोग हो गया और शरीर में कश्ट है ठीक नहीं हो रहा चाहे लीवर से जुड़ा हो चाहे केंसर से जुड़ा हो और मानलो शरीर में कहीं गांठ भी हो गई है और वो मिटी नहीं रही हो तो महाराज निवेदा ने साथ धतूरे एक धतूरे पर मोली लपेट कर वो शंकर जी के शिवलिंग के उपर चड़ाना छे धतूरे उसमें से एक धतूरा भगवान श्री गणेजी का इस्थान दूसरा धतूरा श्री कार्थी के जी का स्थान तीसरा धतूरा अशुक सुंदरी का स्थान मारत चंकर भगवान की जगदंबा जी की हस्त कमल के उपर एक धतूरा एक धतूरा जहां से जल नीचे की और बेकर जा रहा हो पानी जिस जगा से नीचे गिर रहा हो बिल्कुल वही पर एक धतूरा चड़ा देना है उपर देना है बारो महीने शिवरात्री आती है आप किसी भी शिवरात्री को कर सकते है किसी भी शिवरात्री झाल